Hello students, स्वागत है आपका PIE classes by Sachin Malik में। आज का हमारा topic focus syllabus part four, इसमें हम पढ़ेंगे द्विघात समीकरण। देखो, हमने पार्ट टू जो बनाया था Focused Syllabus का, उसमें हमने पढ़ा था द्विघात बहुपद। तो द्विघात बहुपद हमारा ये होता था इस टाइप का। अगर हम इसमें बराबर का निशान लगा के जीरो लगा दें या कुछ और लगा दें, ठीक है, कहने का मतलब ये है जहाँ भी बराबर का निशान आ गया बहुपद में, वो हमारा फिर बन जाता है समीकरण। अब क्यों कि द्विघात बहुपद कौन सा होता था, जिसमें चर राशि की घात दो होती थी अधिकतम घात, इसलिए उसको हम द्विघात बहुपद कहते थे। इसी में अगर हमने बराबर का निशान लगा दिया तो ये बन गया हमारा द्विघात समीकरण। ठीक है, इसमें ए यानी ये वैल्यू, ये जो कोफिशिएंट है ये जीरो नहीं होना चाहिए। अगर ये जीरो हो गया तो ये पूरा जीरो हो गया, जीरो होते ही फिर ये रैखिक समीकरण बन जाएगा। घात के आधार पर अगर घात एक है तो उसको हम रैखिक समीकरण, वहाँ पर हम क्या बोलते थे, रैखिक बहुपद। तो इस टाइप का, ऐसे द्विघात समीकरण ये इस टाइप का। देखो हाईएस्ट पावर यहाँ पर वन है, यहाँ टू है। त्रिघात बहुपद बोलते थे, यहाँ त्रिघात समीकरण हो गया क्योंकि हाईएस्ट पावर यहाँ पर थ्री है। ठीक है, तो बहुपद में अगर बराबर का निशान कहीं लग गया तो वो बन जाता है हमारा समीकरण। ये थोड़ा सा रिवाइज हो रहा है। आइए, द्विघात समीकरण को सोल्व करने के लिए ये होता है हमारे पास सूत्र। द्विघात समीकरण हमारे पास ऐसा होता है, इसमें ए बी सी की वैल्यू आपको निकालनी आती है, वो हमने बहुपद में ही सीख ली थी। ठीक है, तो डी, इसको डी को कहते हैं विविक्त कर, और इसकी वैल्यू होती है B square minus four A C. ये ध्यान रखना हमेशा, विविक्त कर जब भी निकालोगे। और द्विघात समीकरण के जो मूल है, या जिसको हम जीरोज बोलते थे बहुपद में या शून्यक बोलते थे, वो यही है। तो द्विघात बहुपद के मूल कितने होंगे, दो होंगे, वहाँ पे शून्यक होते थे, ये मूल हो गया पर। तो उसको हम इस फार्मूले से निकालेंगे, x बराबर minus b plus minus under root b square minus four A C. इसको ये भी लिख सकते हैं minus b plus minus under root में डी, क्योंकि अंदर जो है b square minus four A C d है ये, अपॉन टू ए। तो इसको फार्मूले को ध्यान रखना, क्योंकि कुछ कोई भी क्वेश्चन आए तुम फार्मूले से बड़े आसानी से तुम क्या निकाल सकते हो, उसके मूल ज्ञात कर सकते हो। अब देखो जो इसके मूल निकलेंगे, दो मूल, उनकी प्रकृति किस टाइप के होंगे वो। द्विघात समीकरण हमारा कोई भी इस फॉर्म में होता है। सबसे पहले हम d निकालेंगे, ये d है, अगर ये d हमारा ग्रेटर देन जीरो आ जाए यानी पॉजिटिव आ जाए तो दो अलग अलग भिन्न वास्तविक मूल होंगे, दो अलग अलग, ठीक है, दोनों वास्तविक होंगे यानी रियल नंबर्स बोलते हैं जिनको हम वास्तविक संख्याएं बोलते हैं, वैसे होंगे। अगर ये बराबर जीरो हो जाए तो मूल तो वास्तविक होंगे लेकिन दोनों बराबर होंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर पहला मूल दो है तो दूसरा मूल भी दो ही आएगा, पहला एक बटे दो है तो दूसरा एक बटे दो आएगा। जो कि ऊपर वाले में क्या है कि अगर एक दो है तो दूसरा दो नहीं हो सकता, कुछ भी हो सकता है, उसमें अलग अलग है, इसमें एक जैसे। अगर ये नेगेटिव आ गया तो वास्तविक मूल नहीं होंगे और हम क्वेश्चन भी सॉल्व नहीं कर सकते, यानी उन्हें हम फाइंड आउट भी नहीं कर सकते। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। अब देखिए क्वेश्चन हमारे स्टार्ट हो गए हैं। ये ये है हमारा पहला क्वेश्चन, क्या कहता है, ये हमारा क्या है, द्विघातीय समीकरण है, इसको द्विघाती सूत्र का उपयोग करके ज्ञात करो। देखो यहाँ तो इन्होंने लिख दिया सूत्र का उपयोग करके, अगर सूत्र का उपयोग ना भी लिख रहा हूँ ना, अगर ये आ जाए कि इसके मूल ज्ञात करो, अधिकतर क्वेश्चन क्या आता है, इस समीकरण के मूल ज्ञात करो, तो तुम्हारी मर्जी है तुम कैसे भी करो, उसको मिडिल टर्म को स्प्लिट करके कर सकते हो, इस टाइप से कर सकते हो, लेकिन फार्मूला याद रखो, फार्मूले से सबसे आसान हो जाता है। देखो सबसे पहले हम इसको ए एक्स स्क्वायर प्लस के बी एक्स प्लस के सी बराबर जीरो, इससे कंपैरिजन करेंगे तो देखो इसमें ए के प्लेस पर यहाँ पर क्या है थ्री, बी के प्लेस पर यहाँ क्या है माइनस फाइव और सी के प्लेस पर है टू, तो ए बी सी की वैल्यू निकल गई। इसके बाद हम निकालेंगे डी यानी विविक्त कर, B square minus four A C, minus five का स्क्वायर फोर, इसको ब्रैकेट में रखा करो बेटा ऐसे, ठीक है, four into three into two, तो माइनस फाइव का स्क्वायर पच्चीस, ये चौबीस, तो एक आ गया, ठीक है, यानी कि डी आ गया हमारा ग्रेटर देन जीरो। अब ग्रेटर देन जीरो आ गया तो हम इसके मूल निकाल सकते हैं, अगर ये लेस देन जीरो आता तब हम इसके मूल नहीं निकाल पाते। अब फार्मूला क्या था, ये था हमारे पास, अभी मैंने ऊपर बताया आपको, डी की वैल्यू हमने डायरेक्ट यहाँ पर रखनी है, तो रखो भाई x equal to minus B, B की वैल्यू क्या है भाई माइनस के फाइव रख दी, और डी की वैल्यू क्या अभी निकाली हमने वन, और नीचे क्या आ जाएगा टू इंटू में ए यानी कि थ्री। देखो माइनस माइनस ये वाला मल्टीप्लाई हो गया तो फाइव रह गया, प्लस माइनस रूट से बाहर क्या आ गया वन आ गया, और इधर आ गया सिक्स। अब एक बार प्लस की वैल्यू ले लेंगे यहाँ से, इनमें से एक बार माइनस की, तो यानी five plus one upon six और five minus one upon six, तो सिक्स अपॉन सिक्स और फोर अपॉन सिक्स, तो इससे आ गया वन और इससे आ गया टू अपॉन थ्री, इसको हम कट कर देंगे टू से, तो ये दो वैल्यूज हमारे पास आ गई और दो ही वैल्यू निकलनी है, क्यों, क्योंकि हाईएस्ट पावर टू है, क्योंकि द्विघात समीकरण है, तो दो ही मूल इसके निकलने हैं यदि वास्तविक हैं तो, यदि ये ग्रेटर देन जीरो और इक्वल टू जीरो है तो, ठीक है। ये क्वेश्चन हमारा हो गया बेटा। आइए क्वेश्चन नंबर टू करेंगे अब हम। ये है, ऐसा क्वेश्चन आएगा तो एक नंबर में आएगा, कहता है इसका विविक्त कर ज्ञात करो। विविक्त कर का मतलब ये D square D equal to B square minus four A C, और फिर मूलों की प्रकृति भी बताओ। तीन तरह की प्रकृति थी ना कि वास्तविक होंगे, अलग अलग होंगे, वास्तविक होंगे, सेम होंगे और वास्तविक नहीं होंगे। तो वही काम, सबसे पहले तो ए बी सी की वैल्यू ए, अगर हम इसको समीकरण से सल, आ, क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, तो ए की वैल्यू मुझे यहाँ टू दिखाई दे रही है, बी की वैल्यू मुझे यहाँ थ्री दिखाई दे रही है और सी की वैल्यू हमें फाइव दिखाई दे रही है। तो डी हमारा ये देखो, बी की वैल्यू माइनस थ्री का स्क्वायर फोर, ये बेटा ब्रैकेट में रखा करो हमेशा, आदत डाल लो, गंदी आदत है, डाल लो इसको, ठीक है, अच्छा रहेगा आपके लिए। ये आ गया माइनस थ्री का स्क्वायर करा नाइन, इसको मल्टीप्लाई का फोर, तो ये आ गया माइनस का थर्टी वन। माइनस का थर्टी वन का मतलब क्या है, नेगेटिव।
और जब नेगेटिव होता तो क्या होता था, समीकरण के वास्तविक मूल नहीं है। अब वास्तविक मूल नहीं है तो हम फार्मूले से या किसी भी तरीके से इसको सोल्व नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अंडर रूट के अंदर क्या आएगा डी, और अंडर रूट के अंदर क्या आ गया minus thirty one, minus thirty. किसी भी नेगेटिव वैल्यू का रूट आप नहीं निकाल सकते कम से कम कक्षा टेन तक, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखना बेटे बिल्कुल। अब ऐसे ही नेक्स्ट आता है, अब ये इस तरह का क्वेश्चन दे दिया, इसमें एक वैल्यू दे दी के, क्या था के का मान बताओ अगर इसके दो मूल बराबर हों। देखो बेटा मूल बराबर कब होते थे, मूल बराबर तब होते थे जब डी की वैल्यू हमारे जीरो होती थी, तभी तो मूल बराबर होते थे। तो इसको हम कैसे करेंगे, आइए देखो सबसे पहले इसको कंपैरिजन करेंगे। कंपैरिजन करके ए की वैल्यू हमारे पास टू आ गई, बी की वैल्यू हमारे पास के आ गई और सी की वैल्यू हमारे पास थ्री आ गई, ये दे भी रखा है। नाउ अब डी की वैल्यू निकाल ली हमने, तो बी की जगह क्या रखा के, ये ए है और ये क्या है सी है, तो के स्क्वायर माइनस थर्टी फोर। कहता अतः डी बराबर जीरो, यदि दो मूल बराबर होंगे तो हम इस वैल्यू को जीरो रख लेंगे। तो हमने क्या करा, के स्क्वायर माइनस ट्वेंटी फोर को जीरो ट्वेंटी फोर रख दिया, इसको ट्वेंटी फोर को हम इस साइड लिया है। अब इनके फैक्टर कर लिए ट्वेंटी फोर के, two into two into two into, ये देखो जो ये स्क्वायर वाला है ये तो बाहर आ जाएगा। अच्छा इसमें यहाँ पे एक चीज़ और लगा लेना, अभी के स्क्वायर बराबर ट्वेंटी फोर ही चल रहा है, तो ये, ये वाला जो टू है ये तो आ गया बाहर क्योंकि स्क्वायर है, और अंदर रह गया सिक्स। अब जैसे ही हम इधर से स्क्वायर हटाएंगे तो इधर क्या लग गया प्लस माइनस, हमेशा लगेगा, हमेशा प्लस माइनस लगेगा। तो के की वैल्यू दो आ गई, कौन कौन सी प्लस माइनस, ठीक है। तो ये दो अंडर रूट छः, यहाँ पर हमने ट्वेंटी फोर के फैक्टर करके भी दिखा रखे हैं कैसे करे थे। तो बस के की वैल्यू तो प्लस के टू रूट सिक्स होएगी या माइनस के टू रूट, इसका मीनिंग क्या है कि टू रूट सिक्स और माइनस के टू रूट सिक्स, ये दो वैल्यू आ गई के की, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, कहता जांच कीजिए ये द्विघात समीकरण है अथवा नहीं। तो हम क्या करेंगे, हम पहले इसको ओपन करेंगे, ठीक, कौन से फार्मूले से, ए माइनस बी का स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर प्लस के बी स्क्वायर माइनस के टू ए बी, ठीक है। माइनस या कहीं कहीं ऐसे भी लिख देते हैं माइनस टू ए बी को बीच में लिख लो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। चलिए इस इसको मत देखो, अब यहाँ देखो मैं कर रहा हूँ एक्स का स्क्वायर, एक्स स्क्वायर प्लस के टू का स्क्वायर यानी फोर स्क्वायर, प्लस टू का स्क्वायर यानी फोर, माइनस के टू ए बी माइनस के two into x into two minus के फोर एक्स प्लस के वन, वो बाहर वाला ये जो है, और इधर आ गया भैया टू एक्स माइनस थ्री। चलो सबको इधर ले आओ, एक्स स्क्वायर प्लस के फोर माइनस के फोर एक्स प्लस के वन माइनस के टू एक्स माइनस के सॉरी प्लस के थ्री इक्वल टू जीरो। तो ये हो गया एक्स स्क्वायर, देखो minus four x minus two x minus के सिक्स एक्स हो गया, फोर और वन फाइव और थ्री एट प्लस के एट हो गया, तो क्या ये द्विघात समीकरण है या नहीं? तो क्या लिखोगे? हाँ, यह द्विघात समीकरण है, क्योंकि इसमें चर राशि की अधिकतम घात दो आ रही है। ठीक है, तो इसलिए किस प्रकार का है, ये इस टाइप का था, इसलिए द्विघात समीकरण है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है ये वैल्यू है का एक मूल वन बाय टू है, तो के का मान क्या होगा। देखो जो मूल होते हैं हमारे, जो दो मूल निकल के आते हैं, उसको जब भी हम इस इक्वेशन में रखेंगे वो उसको सेटिस्फाई करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमें इक्वेशन दे रखी है, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, एक इन्होंने देखो ये डायरेक्ट कर रहे हैं कई जगह पर, यहाँ पर लिखेंगे यदि एक मूल वन बाय टू है तो, ठीक है, x बराबर वन बाय टू रखने पर, तो हम कहाँ पर रखेंगे, ये जो क्वेश्चन दे रखी है इसमें x की वैल्यू को वन बाय टू रखेंगे। ये रख दिया इन्होंने वन बाय टू का स्क्वायर, जहाँ भी x है वन बाय टू, तो वन बाय टू का स्क्वायर वन बाय फोर हो गया, इधर ब्रैकेट से बाहर निकाल लिया वन बाय टू को, ये देखो ये फोर से फोर कट गया, इससे काटेंगे टू आ गया, तो इधर आ गया वन प्लस टू के माइनस फाइव, वन और माइनस फाइव क्या हो गया माइनस फोर, फोर को हम दूसरी साइड ले गए, अब ये जो टू है ये इधर आ गया और के की वैल्यू आ गई हमारे पास टू। बस ये निकालना था सिंपल सा, एक एक नंबर के क्वेश्चन बेटा ऐसे ही आने हैं जिन पे हमें फोकस करना है। अब करते हैं अभ्यास प्रश्नावली। देखो जैसा हमने एग्जाम्पल वन करा था, इन सब का क्या करना है, सोल्व करना है द्विघात सूत्र का प्रयोग करके। ठीक है, अब इसमें से कोई सा भी, चलो मैं एक करके दिखा देता हूँ, मैं फोर्थ करके दिखा देता हूँ। अगर मैं इसको किससे, ए एक्स स्क्वायर प्लस के बी एक्स प्लस के सी से कंपेयर करूँगा, तो ए की जगह मुझे सिक्स दिखाई दे रहा है, बी की जगह मुझे माइनस वन दिखाई दे रहा है, क्योंकि एक्स के साथ कोई नंबर नहीं है ना, तो वन हो जाता है, और सी की जगह मुझे माइनस टू। तो सबसे पहले मैं डी निकाल लेता हूँ, बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी, तो माइनस वन का स्क्वायर माइनस के four into six into minus के टू, ये हो गया वन माइनस माइनस ये वाला माइनस और ये वाला माइनस टू वाला, ये हो गया प्लस छः चौक चौबीस दूनी अड़तालीस, यानी कि हो गया उनचास, which is greater than zero. तो निकाल सकते हैं हम। अब x का फार्मूला क्या होता है, माइनस के बी प्लस माइनस डी बटे टू ए, तो minus minus one plus minus उनचास बटे टू इंटू में, टू इंटू में क्या सिक्स, तो ये वन हो गया, ये प्लस माइनस सेवन बटे बारह। ठीक है, तो एक बार प्लस लिख लो, वन प्लस सेवन बटे बारह और वन माइनस सेवन बटे बारह। वन प्लस सेवन बटे बारह का मतलब क्या हो गया, आठ बटे बारह और माइनस के सिक्स बटे बारह, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, छः कम छः, छः दूनी बारह, यानी दो बटे तीन और minus one by two is the answer. ये मैंने आपको फर्स्ट का फोर्थ पार्ट करके दिखाया, बिल्कुल सेम टू सेम आप ऐसे ही बाकी तीनों पार्ट भी कर लेना। नाउ नेक्स्ट है कि के का ऐसा मान ज्ञात करो जिससे मूल बराबर हो। वही यहाँ से ए वन हो गया, बी माइनस के हो गया और सी चार हो गया। तो जब मूल बराबर होते हैं तो क्या होता है, डी बराबर जीरो होता है, यानी कि बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी बराबर जीरो होगा। ये सारी वैल्यूज यहाँ पर पुट करो ए बी सी की वैल्यूज, और के का मान तुम्हारा निकल जाएगा। आगे कहता है यदि के का ऐसा मान ज्ञात करो कि उनके दोनों वास्तविक मूल हों। अच्छा, वास्तविक मूल कब होते थे? जब डी बड़ा होता था जीरो से तब भी होते थे, और जब डी बराबर होता था जीरो के तब भी होते थे। तो अब यहाँ पे हम देखो, यहाँ पर ए की वैल्यू टू सबसे पहले इसको उतारेंगे, फिर ए की वैल्यू टू, बी की वैल्यू भैया थ्री और सी की वैल्यू के। फिर हम लिखेंगे इसके बाद, ऊपर लिख रहा हूँ, यदि मूल वास्तविक हों, ठीक है, वास्तविक कब होते थे? जब डी की वैल्यू या तो ग्रेटर होती थी जीरो से या बराबर होती थी। तो बी स्क्वायर माइनस के four A C greater than equal to zero. चलो जी, तीन का स्क्वायर माइनस फोर, ए की जगह टू और सी की जगह के, ठीक है, सी की जगह के greater than equal to zero. तो ये हो गया नाइन माइनस के एट के greater than equal to zero, minus के एट के इधर रहेगा और ये हो जाएगा माइनस नाइन। दोनों तरफ से माइनस हटाओगे तो क्या होगा, ये बीच का साइन चेंज हो जाएगा, ये ध्यान रख लेना। के की value nine, sorry greater than less than, अब ये ग्रेटर देन था, ये लेस देन बन गया नाइन बाई एट, यानी के की वैल्यू जब तक नाइन बाई एट से छोटी रहेगी या उसके इक्वल रहेगी तब तक इसके मूल वास्तविक रहेंगे। अच्छा, एक चीज़ और बताता हूँ, देखो <clears throat> ये आप देख रहे हो कि जब हमने साइन चेंज करा, देखो हमें पता है कि माइनस सिक्स जो है, है ना, वो बड़ा है किससे, माइनस एट से। अगर मैं माइनस माइनस को दोनों को हटा दूं तो सिक्स और एट रह जाएगा। अब क्या बड़ा हो गया, अब ये बड़ा हो गया। तो ऐसे हमारे साइन चेंज हो जाते हैं। चलिए जी, कहता है यदि एक मूल वन हो तो ए का मान ज्ञात करो। अब क्या करेंगे, वन को एक्स की जगह पर रख देंगे, जैसे ऊपर हमने एग्जाम्पल में करा, सेम टू सेम उसी की तरह, ठीक है, इसमें कुछ खास नहीं है।
अब ये वही जांच कीजिए कि ये द्विघात समीकरण है अथवा नहीं। तो मैं इसमें से ये वाला करके दिखा देता हूँ। देखो सारे क्वेश्चन वैसे ही हैं जैसे अभी हमने ऊपर एग्जाम्पल करे हैं, इसलिए मैं इनको ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ। कुछ चीज़ आपको अपने आप भी करनी चाहिए। तो इसमें मैं इसको बताता हूँ, मल्टीप्लाई करो भाई एक्स का अंदर, एक्स के जब अंदर मल्टीप्लाई करेंगे एक्स के एस से एक्स स्क्वायर और वन से होएगी तो एक्स प्लस एट ऐसे ही रहेगा। इन दोनों ब्रैकेट को मल्टीप्लाई कर लो, देखो ए प्लस बी है और ए माइनस बी है, फार्मूला लग रहा है A square minus B square, क्या हो जाएगा एक्स का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर प्लस के एक्स प्लस के एट, इनको इधर ले आओ माइनस का एक्स स्क्वायर, ये माइनस के फोर बन के प्लस के फोर हो जाता। देखो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, क्या बचा x plus twelve equal to zero. तो क्या ये है द्विघात समीकरण? यह द्विघात समीकरण नहीं है क्योंकि चर राशि की अधिकतम घात एक है, ये आपको लिखना पड़ेगा। यह द्विघात समीकरण नहीं है क्योंकि चर राशि की अधिकतम घात क्या है, एक है। अधिकतम घात यहाँ पर अगर टू आ जाती तो ये द्विघात समीकरण बन जाता। तो इस तरह से ये हमारा Focused Syllabus का पार्ट फोर कंप्लीट होता है। अगर आप इतना भी करते रहोगे बेटे, मैं बार-बार हर वीडियो में कह रहा हूँ, आप आसानी से पास हो जाओगे। कोशिश करा करो ऐसे ही क्वेश्चन कहीं और से भी ढूंढ के, बुक में से या सैम्पल पेपर में से या पुराने क्वेश्चन पेपर में से करके आप करो तो आप बहुत आसानी से पास होने वाले हो बेटा, इनका ध्यान रखना, ठीक है। तो इनकी प्रैक्टिस कीजिए। धन्यवाद।